दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल द DipoleExpress में स्वागत है। दोस्तों, पहले इस वीडियो को देखिए, उसके बाद चर्चा करते हैं। गाली गलौज, धक्का मुक्की और मारपीट का यह नजारा delhi MCD के सदन का है। मारपीट की हद तक उतर आए ये लोग कोई आम लोग नहीं हैं, बल्कि ये दिल्ली के चुने हुए पार्षद हैं। वो दिल्ली जिसे हिंदुस्तान का दिल कहा जाता है। दोस्तों, सबसे ज्यादा हैरानी की बात तो ये है कि ये उन दलों के पार्षद हैं जिन पर इन दिनों लोगों की सबसे ज्यादा निगाहें हैं। दोस्तों, ये aam aadmi party और भाजपा के पार्षद हैं। aam aadmi party जिसे अपने दल में सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोगों के होने का दंभ है, और भाजपा जिसे सबसे ज्यादा अनुशासित पार्टी होने की बात कही जाती है। दोस्तों, अब आइए जानते हैं कि आखिर इस हंगामे की वजह क्या है। दरअसल mcd में स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव थे। छह सदस्यीय स्थायी समिति के लिए सात प्रत्याशी मैदान में हैं। aam aadmi party के चार तो BJP के तीन प्रत्याशी चुनावी मैदान में थे। कुल ढाई सौ पार्षदों में से दो सौ बयालीस ने वोटिंग की, आठ पार्षदों ने वोट नहीं डाला। उसके बाद गिनती हुई। मेयर Shaily Oberoi ने रिजल्ट की घोषणा करते हुए कहा कि एक वोट इनवैलिड है। बस इसी बात को लेकर हंगामा शुरू हो गया। BJP पार्षद इसे इनवैलिड मानने को तैयार नहीं थे, लिहाजा दोनों दलों के पार्षदों में जमकर तू-तू मैं मैं, धक्का मुक्की और मारपीट हुई। हालात यहां तक पहुंच गए कि कई पार्षदों को अस्पताल तक जाना पड़ा।
वो लैपटॉप किसका था?
दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर जरूर करें। धन्यवाद।